लिए हूँ हावर्वन आज की सेशन में हम डिस्क्स करेंगे इंट्रस्टिंग वर्ट फोर डिफरेंट टाइपस ओफ फीर यनि कुछ लोगों को पॉट्टे से डर लगता है बिल्ली से डर लगता है आग से डर लगना पानी से डर लगना उंचाईयों से डर लगना इस तरह क जित्ते भी डर होते हैं उनके लिए अलग-अलग English में जो terms होते हैं वो interesting words हम यहां सीखेंगे एक चीज आप दिमाग में रखिए आज के जो session होगा उसमें हर word में आपको phobia शब्द last में जुड़ावा दिखाई देगा उस phobia का मतलब होता है वो डर के लिए यूज होता है फर्स्ट आपका term दिखरा है आपका aquaphobia और hydrophobia aqua hydro यह सारे जो terms होते हैं वो water related होते हैं तो इसका मतलब वहाँ aquaphobia और hydrophobia that means fear of water यह नहीं पानी से डर लगना बहुत से लोग होते हैं जो पानी से बहुत डरते हैं मान लेजी कहीं तैढने की बात हो पानी के बड़े समुदर किनारे जाने की बात हो तो उन लोगों को डर लगता है उस situation को आप बोलते हो aquaphobia और hydrophobia next आपका term है electrophobia electro, electron यह जो सारी terminology होती है यह electricity related होती है तो आपका electrophobia हो गया fear of electricity यानि बिजली से डर लगना next आपका term है नॉक्टी फोबिया और निक्टो फोबिया देखो एक पहले हमने term सीखा था निक्टो फाइल पीछले साइब पहले के session में देखा था निक्टो फाइल दिखा मतलब उस चीज़ से आपको लगा वा उस चीज़ को आप पसंद करते हो निक्टो नाइट के लिए उस उता है तो या निक्टो फोबिया का जो मतलब होगा वह आपका fear of night यानि जो लोग रात के अंधिरे से बहुत डरते हैं उसको आप बोलते हो निक्टो फोबिया गेमो फोबिया देखो गाइनेको फोबिया जो आपका टर्म है वह होता है fear of women यानि औरतों से डर लगना नेक्स्ट आपका टर्म है जूफोबिया तास में फोबिया मतलब डर और जू यानि आप अनिमल्स की बात कर रहे हो तो fear of animals जानवरों से डर लगना वह आपका ओगया जूफोबिया नेक्स्ट आपका टर्म है साइनोफोबिया साइनोफोबिया आपको दमाग में रखना है fear of dogs जिन लोगों को कुतों से डर लगता है उसका आप बोलते हो उस situation में बोलते हो याद रखिएगा उस situation में आप यूज करते हो लोगों के लिए उस situation के लिए उस डर को आप इनोफोबिया बोलते हो एलूरोफोबिया आपका होता है fear of cats यानि बिल्यों से डर लगना नेक्स्ट आपका टर्म है एंग्लोफोबिया अब एंग्लो जो टर्म वह इंग्लिश लैंग्वज और इंग्लिश कल्चर से रेलेट hypophobia next up का term है Acrophobia Acrophobia होता है میں Fear of heights Acrophobia that means fear of heights या निन उंचाईयों से जिन लोंगों को ड़र लगता है उन लोगों को जिस प्रकार का जो डर लगता है उसके लिए जो टर्म अलग से English में use use होता है चाप्शोगा या रकिए गए यह टरम उन fear of colors यानि रंगों का अलग अलग प्रकार के रंगों का जिनको डर लगता है यह भी एक अजीब सी विमारी होती है तो उस situation में आप बोलते हो chromophobia next आपका term है acoustic जो terminology यूज होती है वो हमेसा sound के लिए यूज होती है तो acousticophobia आपका हो गया fear of noise यानि शोर सरावे से आपको डर लगना उस situation को बोलते हो acousticophobia next आपका term है theophobia जो term आपको दिख रहा है वो हमेसा God related चीजों के लिए यूज होता है theophobia that means fear of God यानि भगवान से डर लगना स्कोटोफोबिया आपका हो गया fear of darkness अंधेरे से जो डर लगता है वो स्कोटोफोबिया अब यहां आप इंफ्यूज मत होना अगर रात का रात से डर लग रहा है तो रात में जैसे अलग-अलग मन जो आवाजें आती है डरावनी आवाजें आती है यह हवा चलना भी अपने आपको बहुत अंगो डरावना लगता है तो वह आपका निक्टोफोबिया होता है लेकिन रात के तुर समाइल है अ यह होता है आपका फिर ओफ मैं फिर ओफ मैं आपका हो गया एंडो फोबिया और होमिफोबिया उमिठ्म से दर लगना और अवरत से दर लगना उसके लिए अल्रेडि हमने को नेक्ट अहिंग को व्पोबिया क्लेस्ट्रोफtes और जो तरम भीए क्लास्ट मतलब छोटी सी जगह या जहां पर एक छोटे से स्थान में आपको कहीं आप अनकमफर्टेबल फील कर रहे हो तो सिच्वेशन को बोलते हो क्लस्ट्रोफोबिया नेक्स आपको पहले एक एक सेशन में बता रखा है कि मोनो जो यूज होता है वह वन पर्सन के लिए लिए तो मोनोफोबिया यानि अकेले रहने से इनको अकेला मतलब खुद तो फीर ओव बिंग अलॉन अकेला रहने से जिनको डर लगता है कुछ लोग होते हो अकेले रहती बहुत डरते हैं या बोर फोटो टर्म यूज हुआ तो फोटो फोबिया का मतलब जो फोटो आपकी होती है वह फोबिया नहीं है यह आपका फिर ओफ लाइट यानि प्रकास से डर लगना लाइट से डर लगना फिर आपका एक नेक्स टर्म अगला बहुत ही शांदार सा शब्द है बहुत से लोगो फिर ओफ नंबर थर्टीन के लिए आपका यह अच्छा सही वर्ड यूज हो रहा है दो चार बार आप इसको प्रैक्टिस केजिए आप इसको सीख जाएंगे नेक्स टापका टाम है थर्मोफोबिया अब थर्मो जो टाम है वह थर्मल से इसका जो में होता है वह थर्मल होत होती है फिर ओफ स्मॉल तिंग्स आपको पता है माइक्रो जो टाम होती है वह बहुत चोटी चीजों के लिए उस होती है तो फिर ऑ फिर ओफ पहुर्पोबिया और wild土 और वाइन और और ओशला और विमारी को ड़ लगने की उस विमारी को आप मिthाइल-phobia और पोटो-phobia कहते हो अब नेक्स्ट अ एसल अपका term है अरिथे इतो अरिप्वोबिया और नीम्रो फोबिया अ और न्यूम्रो फोबिया जिसका मतल़ण fear of numbers, जिन लोगों को numbers याँ जो deserts होते हैं, उनसे डर लगता है कि ये term यूज होता है, जिनको अंक गणित जो आपकी होती है, उससे डर लगता है arithmetic आपको बता है, अंक गणित उससे जो डर लगता है वो होता है, आपका fear of numbers इसी के साथ आज का हमारा session end होता है, ध्यान रखेगा ये जो सारे term सीखे हैं, ये उन लोगों के लिए नहीं है, ये उस situation में जो डर लगता है, उस डर को क्या बोलते हैं, अलग-अलग formats में, उनके लिए आप सारे terms हमने सीखें, I hope आप सभी को बने रहने के लिए आप हमारे channel को subscribe कर सकते हैं, so now keep learning, keep growing, take care, bye-bye, see you soon, keep smiling